एक लंबी सी कविता सुना रहा हूँ, शीर्षक है धार्मिक हूँ मैं। ये कविता बहुत मायने रखती है और ध्यान से सुनने की मांग रखती है। कोई भी व्यक्ति एक दूसरे को ना देखे, सब अपने भीतर झांकें और सुने अपनी ही आत्मा की आवाज़। काट कर गर्दन तुम्हारी, काट कर गर्दन तुम्हारी, सबाब कमाऊँगा मैं। काट कर गर्दन तुम्हारी, सबाब कमाऊँगा मैं, धार्मिक हूँ मैं। काट कर गर्दन तुम्हारी, सबाब कमाऊँगा मैं, धार्मिक हूँ मैं। तोड़कर तोड़कर फूल चढ़ाऊँगा, तोड़कर फूल चढ़ाऊँगा, धार्मिक हूँ मैं। तुम्हारी मजबूरियाँ तुम्हारी मजबूरियाँ खरीद लूँगा, तुम्हारी मजबूरियाँ खरीद लूँगा, धार्मिक हूँ मैं। तलवार की धार से डराकर, तलवार की धार से डराकर तुम्हें धार्मिक बनाऊँगा, धार्मिक हूँ मैं। किसी औरत की भावनाओं का मोल ही क्या, किसी औरत की भावनाओं का मोल ही क्या, किसी रोते बिलखते बच्चे की फ़िक्र ही क्या, किसी औरत की भावनाओं का मोल ही क्या, किसी रोते बिलखते बच्चे की फ़िक्र ही क्या। उनके नाम पर, उसके नाम पर, उसके नाम पर सब मिटाया जा सकता है, उसके नाम पर सब मिटाया जा सकता है। क्योंकि धार्मिक हूँ मैं, क्योंकि धार्मिक हूँ मैं। फूलों को लहराने दो पौधों पर, फूलों को लहराने दो पौधों पर, मत चढ़ाओ। किसी की मजबूरियों को ना खरीदो, ना डराओ किसी को। किसी की मजबूरियों को ना खरीदो, फूलों को लहराने दो पौधों पर, मत चढ़ाओ। किसी की मजबूरियों को ना खरीदो, ना डराओ किसी को और ना काटो गर्दन किसी की, मत बनो धार्मिक तुम सब। फूलों को लहराने दो पौधों पर, मत चढ़ाओ। किसी की मजबूरियों को ना खरीदो, ना डराओ किसी को और ना काटो गर्दन किसी की, मत बनो धार्मिक तुम सब। बस एक इच्छे, बस एक अच्छे इंसान बन जाओ।
बस एक अच्छे इंसान बन जाओ। मत बनो धार्मिक तुम सब, बस एक अच्छे इंसान बन जाओ। धर्म अपने आप फैल जाएगा। धर्म अपने आप फैल जाएगा। मैं सुबह से उठकर सब ओर चिल्लाऊँगा। मैं मैं सुबह से उठकर सब ओर चिल्लाऊँगा। मैं सुबह से उठकर सब ओर चिल्लाऊँगा। मत सोचो ऐसा शांति रखो, मत सोचो ऐसा शांति रखो, मन के भीतर झांको। मैं सुबह से उठकर सब ओर चिल्लाऊँगा, मत सोचो ऐसा शांति रखो, मन के भीतर झांको। मन के भीतर झांको, हृदय के तार छेड़ो, धर्म अपने आप हो जाएगा। मत सोचो ऐसा शांति रखो, मन के भीतर झांको, हृदय के तार छेड़ो, धर्म अपने आप हो जाएगा। मैं सुबह से उठकर सब और चिल्लाऊँगा, मैं सुबह से उठकर सब और चिल्लाऊँगा। मत सोचो ऐसा, शांति रखो, मन के भीतर झांको, हृदय के तार छेड़ो, धर्म अपने आप हो जाएगा। मत करो चिंता उसकी जो सबकी चिंता करता है। मत करो चिंता उसकी जो सबकी चिंता करता है। सिर्फ और सिर्फ इंसान बन जाओ, यही बहुत होगा। क्यों पड़े हो विवाद में? मत करो चिंता उसकी जो सबकी चिंता करता है। मत करो चिंता उसकी जो सबकी चिंता करता है। सिर्फ और सिर्फ इंसान बन जाओ, यही बहुत होगा। क्यों पड़े हो विवाद में? मत पड़ो अंधविश्वास में। क्यों पड़े हो विवाद में? मत पड़ो अंधविश्वास में। चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, जरा सहज हो जाए। चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, जरा सहज हो जाएँ। रंगों में सबकी लाल खून ही दौड़ता है, रगों में सबकी लाल खून ही दौड़ता है। चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, जरा सहज हो जाएँ। चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, जरा सहज हो जाएँ। रगों में सबकी लाल खून ही दौड़ता है, फिर भगवान मसीहा खुदा अलग नहीं हो सकता। रगों में सबकी लाल खून ही दौड़ता है, फिर भगवान मसीहा खुदा अलग नहीं हो सकता। सांस लेते हैं हम सभी, सांस लेते हैं हम सभी, मत करो परेशान जिंदगी, मत करो परेशान जिंदगी। सांस लेते हैं हम सभी, मत करो परेशान जिंदगी। जो उसने दिया है उसे मिटाओगे, जो उसने दिया है उसे मिटाओगे तो कैसे उसके पास जाओगे? जो उसने दिया है उसे मिटाओगे तो कैसे उसके पास जाओगे? क्या मुँह दिखाओगे, क्या मुँह दिखाओगे उसको? रे मूढ़ों, अंधी दौड़ में मत करो मानवता का नाश, जो उसने दिया है उसे मिटाओगे तो कैसे उसके पास जाओगे, क्या मुँह दिखाओगे उसको? रे मूढ़ों, अंधी दौड़ में मत करो मानवता का नाश। न कोई श्रेष्ठ है न बदतर, सभी तो हैं उसी की धरोहर। न कोई श्रेष्ठ है न कोई बदतर, सभी तो हैं उसी की धरोहर। सबका पक्ष एक है, सबका पक्ष एक है, फिर भी क्यों भेद है? सबका पक्ष एक है, फिर भी क्यों भेद है? मिटा दो इन सभी भेदों को और धार्मिक हो जाओ। मिटा दो इन सभी भेदों को और धार्मिक हो जाओ। मैं धार्मिक हूँ ऐसा मान जाओ, मैं धार्मिक हूँ ऐसा मान जाओ, क्योंकि तुम हो धार्मिक, क्योंकि तुम हो धार्मिक। परंतु ये एहसास मौत के वक्त नहीं। मैं हूँ धार्मिक ऐसा मान जाओ, क्योंकि तुम हो धार्मिक, परंतु ये एहसास मौत के वक्त नहीं, जीवन काल में करो कि dharmik hu main, dharmik hu main. मत बनो धार्मिक, मत बनो धार्मिक फूलों को तोड़कर, मत बनो धार्मिक गर्दनों को काटकर, मत बनो धार्मिक दूसरों की मजबूरियाँ खरीदकर, मत बनो धार्मिक फूलों को तोड़कर, मत बनो धार्मिक गर्दनों को काटकर, मत बनो धार्मिक दूसरों की मजबूरियाँ खरीदकर। मैंने तो कुछ नहीं कहा किसी के लिए, मैंने तो कुछ नहीं कहा किसी के लिए, फिर कैसे पहचान रहे हो तुम खुद को? मैंने, मैंने तो कुछ नहीं कहा, मैंने तो कुछ नहीं कहा किसी के लिए, फिर कैसे पहचान रहे हो तुम खुद को? जागो, सचमुच हो जाओ धार्मिक, जागो, सचमुच हो जाओ धार्मिक, फिर तुम अलग न रह जाओगे, फिर तुम अलग न रह जाओगे। नहीं बचेगा कुछ फैलाने के लिए धर्म, नहीं बचेगा कुछ फैलाने के लिए धर्म, नहीं बचेगी पहचानी, नहीं बचेगी पहचान तुम्हारी अलग से, नहीं बचेगा कुछ फैलाने के लिए धर्म, नहीं बचेगी पहचान तुम्हारी अलग से। सब एक हो जाएँगे, सब एक हो जाएँगे। डालने दो, डोलने दो फूलों को पौधों पर, डोलने दो फूलों को पौधों पर, रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर, ना कमाओ सबाब, ना खरीदो मजबूरियाँ किसी की। डोलने दो फूलों को पेड़ पौधों पर, रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर, ना कमाओ सबाब, ना खरीदो मजबूरियाँ किसी की। धर्म के नाम पर देखोगे बगीचा भर जाएगा फूलों से, डोलने दो फूलों को पौधों पर, रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर। डोलने दो फूलों को पेड़ पौधों पर, रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर। ना कमाओ सबाब, ना खरीदो मजबूरियाँ किसी की, ना कमाओ सबाब, ना खरीदो मजबूरियाँ किसी की। डोलने दो फूलों को पेड़ पौधों पर, डोलने दो फूलों को पेड़ पौधों पर, रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर, ना कमाओ सबाब। रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर, ना डबा, ना कमाओ सबाब। डोलने दो फूलों को पेड़ पौधों पर, रहने दो गर्दने लोगों के कंधों पर, ना कमाओ सबाब, ना खरीदो मजबूरियाँ किसी की। धर्म के नाम पर देखोगे बगीचा भर जाएगा फूलों से, देखोगे बगीचा भर जाएगा फूलों से, फैल जाएगी सुगंध चारों ओर, फैल जाएगी सुगंध चारों ओर, ज़िंदगी स्वयं ही नाचने लगेगी। फैल जाएगी सुगंध चारों ओर, ज़िंदगी स्वयं ही नाचने लगेगी। वो जो भी है, ईश्वर अल्लाह या भगवान, वो जो भी है, ईश्वर अल्लाह या भगवान, देगा तुम्हें आशीर्वाद। बस बहुत हो चुका, बस बहुत हो चुका, बहुत हो चुकी धर्म के नाम पर मार काट। बस बहुत हो चुका, बहुत हो चुकी धर्म के नाम पर मार काट। अब बस करो, अब बस करो, जीने दो इंसानियत को, अब बस करो, जीने दो इंसानियत को, बढ़ने दो फूलों को और फूल जैसे बच्चों को, बढ़ने दो फूलों को और फूल जैसे बच्चों को। मत सिखाओ अलगाव, मत सिखाओ धर्म, मत डराओ समाज को, एक हो जाओ सभी। सभ्यता और मानवता के नाम पर मत कहो dharmik hu main. मत सिखाओ अलगाव, मत सिखाओ धर्म, बढ़ने दो फूलों को और फूल जैसे बच्चों को। मत सिखाओ अलगाव, मत सिखाओ धर्म, मत डराओ समाज को, एक हो जाओ सभी। सभ्यता और मानवता के नाम पर मत कहो dharmik hu main. नहीं चाहिए धर्म, नहीं चाहिए धर्म। जो फूलों को कुचलता है मानवता को पीस डालता है, जो फूलों को कुचलता है मानवता को पीस डालता है, मानवता को पीस डालता है, हत्या और बलात्कार का दोषी है, मजबूरियों को खरीदता है, वो कैसे हो सकती है, वो कैसे हो सकता है धार्मिक? जो फूलों को कुचलता है, मानवता को पीस डालता है, हत्या और बलात्कार का दोषी है, मजबूरियों को खरीदता है, वो कैसे हो सकता है धार्मिक? वो कैसे हो सकता है धार्मिक?
कैसे हो सकता है ये धर्म? कैसे हो सकता है ये धर्म? अरे इंसान बनो, अरे इंसान बनो, मानवतावादी बनो, मत कहो dharmik hu main, नहीं चाहिए ऐसा धर्म। मत कहो dharmik hu main, नहीं चाहिए ऐसा धर्म, क्योंकि मैं धार्मिक हूँ, धार्मिक हूँ मैं, क्योंकि मैं धार्मिक हूँ, धार्मिक हूँ मैं। वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, जब खुद की बारी आती है तो क्यों भागते हैं? वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, जब खुद की बारी आती है तो क्यों भागते हैं? क्यों गिड़गिड़ाते हैं? क्यों गिड़गिड़ाते हैं? प्राणों की भीख मांगते हैं। क्यों गिड़गिड़ाते हैं? प्राणों की भीख मांगते हैं। देते हैं दुहाई उसकी, लेते हैं इंसानियत का नाम। वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, जब खुद की बारी आती है तो क्यों भागते हैं? वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, जब खुद की बारी आती है तो क्यों भागते हैं? वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, जब खुद की बारी आती है तो क्यों भागते हैं? क्यों गिड़गिड़ाते हैं? प्राणों की भीख मांगते हैं, देते हैं दुहाई उसकी, लेते हैं इंसानियत का नाम। क्यों हमेशा ही मौत के पास आकर ही मानवता जागती है? देते हैं दुहाई उसकी, लेते हैं इंसानियत का नाम। क्यों हमेशा ही मौत के पास आकर ही मानवता जागती है? उम्र भर जो किया उससे भागती है। वो जो दूसरों की गर्दनें काटते हैं, जब खुद की बारी आती है तो क्यों भागते हैं? क्यों गिड़गिड़ाते हैं? प्राणों की भीख मांगते हैं, देते हैं दुहाई उसकी, लेते हैं इंसानियत का नाम। क्यों हमेशा ही मौत के पास आकर ही मानवता जागती है? उम्र भर जो किया उससे भागती है। क्यों जागते हैं एहसास जब कुछ होता है अपने साथ? क्यों जागता है एहसास जब कुछ होता है अपने साथ? क्योंकि हम सब स्वार्थी हैं, क्योंकि हम सब स्वार्थी हैं। धर्म वो है जो तुम अपने साथ चाहते हो। क्यों जागते हैं एहसास जब कुछ होता है अपने साथ? क्योंकि हम सब स्वार्थी हैं। धर्म वो है जो तुम अपने साथ चाहते हो। जब बारी आती है खुद की तो दया और प्रेम और इंसानियत की भीख मांगते हो। धर्म वो है जो तुम अपने साथ चाहते हो। जब बारी आती है खुद की तो दया, प्रेम और इंसानियत की भीख मांगते हो। इसीलिए कहता हूँ, इसीलिए कहता हूँ, नहीं चाहता ऐसा धर्म। इसीलिए कहता हूँ, नहीं चाहता ऐसा धर्म, क्योंकि धार्मिक हूँ मैं, क्योंकि धार्मिक हूँ मैं। चलो एक बार फिर कहता हूँ, चलो एक बार फिर कहता हूँ, चलो प्रेम की आवाज उठाएँ। चलो एक बार फिर कहता हूँ, चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, जरा सहज हो जाएँ, मिटा दें अंतर अनंत तक।
चलो एक बार फिर कहता हूँ, चलो प्रेम की आवाज उठाएँ, जरा सहज हो जाएँ, मिटा दें अंतर अनंत तक, एक हो जाएँ, चलो धार्मिक हो जाएँ, क्योंकि dharmik hu main, क्योंकि dharmik hu main.